आइए बनाते हैं अष्टमी और नवमी पर बनाए जाने वाले प्रसाद halwa और chole. सबसे पहले हलवे के लिए लेंगे हम एक कटोरी आटा, एक कटोरी Desi ghee और एक कटोरी चीनी। चार से पाँच कटे हुए बादाम लिए हमने, दो हरी इलायची, एक चम्मच जितना Desiccated coconut और आठ से दस Kishmish. दो कटोरी यहाँ पे हमने लिया है पानी। एक पैन लेके उसमें आटे को एक से दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करें। हिलाते रहें जिससे आटा जले ना। आटा बहुत जल्दी लग जाता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। अच्छे से भुने। जैसे ही लाइट ब्राउन हो जाए उस वक्त हम अपना घी ऐड करेंगे। घी डाल के अच्छे से मिक्स करें और कुछ देर के लिए और भुनें। गैस का फ्लेम धीरे ही रखिएगा। अब इसमें दो इलायची को ऐड कर दीजिए। एक सॉस पैन लेकर उसमें दो कटोरी जितना पानी और एक कटोरी चीनी को ऐड कीजिए। यहाँ हमने चीनी की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ उतना गर्म करना है हमारी चीनी पिघल जाए बस। इसके बाद इस पानी को हम अपने भुने हुए आटे में डाल देंगे। ध्यान से डालेगा, छींटा ना आए। हिलाते रहिए। इसमें लम्स नहीं पड़ेंगी क्योंकि घी हमने अच्छे से डाला है। अच्छे से हिलाते रहिए। अब इसमें Kishmish डालिए, साथ ही साथ इसमें कटे हुए बादाम या आप जो भी कोई ड्राई फ्रूट ऐड करना चाहें। हिलाते रहिए। बहुत जल्दी ही हमारा पानी सूख जाएगा। अब इसमें हाफ टी स्पून जितना घी डालें। अच्छे से भुने एक बार फिर से। तब तक भूनते रहे जब तक हमारा halwa घी ना छोड़ने लग जाए। देखिए हमारे हलवे ने घी छोड़ दिया है, इसका मतलब हमारा halwa जो है वो रेडी है। चलिए चने बनाते हैं। चने बनाने के लिए अपने चनों को रात को ही भिगो दें हल्का नमक डाल के। उसके बाद सुबह इसका पानी निकाल के थोड़ा सा नमक डालें, एक चम्मच घी या कोई भी ऑयल डाल के चार से छः सीटी दिला के आप इसे तैयार कर लीजिए। जैसे ही आपके चने उबल जाएं उसमें से थोड़े चनों को हल्का क्रश करके अलग रख लीजिए। और ये है चने का पानी। अब मसाला लेंगे इसमें। यहाँ हमने लिया है जीरा, Kashmiri lal mirch, Garam masala, हल्दी, kitchen king masala, coriander powder, नमक, Kasuri methi और Desi ghee.
हरा धनिया, दो साबुत हरी मिर्च और दो कटी हुई। अब एक पैन लेके उसमें देसी घी ऐड कीजिए। अगर आप कोई और ऑयल लेना चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। मैं प्रसाद हमेशा देसी घी में ही बनाती हूँ। हल्का गरम करने के बाद अब आप इसमें जीरे को ऐड कीजिए। जीरा जैसे ही आपका भुन जाए इसमें क्रश किए हुए अपने चनों को ऐड कर दीजिए। मिक्स करिए। अब इसमें हम मसालों को ऐड करेंगे एक एक करके। यहाँ हमने हल्का सा नमक डाला है, याद रखिएगा नमक ज़्यादा बिल्कुल ना डालें। Coriander powder, kitchen king masala, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च ली है मैंने, Kasuri methi, कटी हुई हरी मिर्च, इसे डाल के अब अच्छे से भुनें। अब इसमें दो से तीन चम्मच जितना पानी ऐड कीजिए, जिससे हमारा मसाला थोड़ा लिपटा लिपटा हो जाए। अब इसमें उबले हुए चनों को ऐड कीजिए। अच्छे से मिक्स कीजिए जिससे मसाला और चने आपस में मिल जाएं। अब इसमें चने का पानी डालिए जो जिसमें हमने उबाला था। अब इसे साइड में रख के एक तड़का पैन लीजिए। तड़का पैन में अपना बचा हुआ देसी घी लीजिए, उसमें थोड़ा सा जीरा डालिए। जैसे ही जीरा हमारा लाल हो जाए इसमें हाफ टी स्पून जितनी लाल मिर्च डाल दीजिए, कश्मीरी लाल मिर्च। अब इस तड़के को हम अपने तैयार चनों में मिला देंगे। मिक्स करिए अच्छे से। अब इसमें स्लिट की हुई दो हरी मिर्च और हरा धनिया डाल दीजिए। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च आप ना डालें। अब इसमें Garam masala डाल के फिनिशिंग दीजिए। लीजिए, रेडी है हमारे अष्टमी नवमी के प्रसाद के काले चने और halwa.